नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल DhoopAratrik में। दोस्तों DhoopAratrik पर जो है आज हम बात करेंगे कोलकाता की कालीघाट मंदिर की दीपावली उत्सव के बारे में। दोस्तों आप सभी लोग तो जानते ही होंगे कि दुर्गा पूजा के बाद जो है बंगाल में जो उत्सव सबसे ज़्यादा धूमधाम से मनाई जाती है वो काली पूजा है। वैसे बंगाल में कई काली मंदिर हैं, प्रसिद्ध से, से प्रसिद्ध से लेकर जो है ए हर मोहल्ले में जो है आपको काली बाड़ी मिल जाएंगे और वहाँ पर धूमधाम से जो है दोस्तों काली पूजा मनाई जाती है दोस्तों। पर दोस्तों वो एक बात बहुत सारे लोगों को नहीं पता है कि कोलकाता के जो सबसे प्रसिद्ध और जो है सबसे ज़्यादा लोग जहाँ पर आते हैं यानी कि Kalighat मंदिर में, इस दिन जो है दीपावली के दिन काली पूजा नहीं मनाई जाती है दोस्तों। इस दिन जो है ये लक्ष्मी पूजन ही यहाँ की रीति है दोस्तों। हाँ दोस्तों, यहाँ पर जो है इस दिन काली माँ की कोई विशेष पूजा नहीं होती है। नित्य पूजा तो होती है पर इस दिन जो है ये माँ काली की लक्ष्मी रूप में पूजा होती है। दोस्तों यहाँ पर माँ साक्षात रूप में विराजती है, यानी कि ये काली माँ के आप साक्षात दर्शन कर सकते हैं। यहाँ पर शिला में ब्रह्ममयी रूप में माँ काली यहाँ पर विराजती है। पर काली पूजा के दिन हर अमावस्या पर वैसे अगर अलग से पूजा होती भी है माँ की, और इस अमावस्या पर भी वैसे पूजा होती है और माँ को ओ आरती पूजन ये सब कुछ जो रोज़ किया जाता है वो तो होता है, पर ये जो दीपावली की अमावस्या है ये एक विशेष इसलिए होता है Kalighat मंदिर में क्योंकि इस दिन माँ की काली रूप में नहीं बल्कि जो है लक्ष्मी रूप में पूजा की जाती है। हाँ दोस्तों, ये बहुत सारे लोगों को नहीं पता और बहुत सारे लोगों को ये भी लगता है दोस्तों कि जो है ये बंगाल में जो है लक्ष्मी पूजन दीपावली के दिन नहीं की जाती है। ये भी एक अवधारणा है दोस्तों। बंगाल में जो है संध्याकालीन जो वो पूजा होती है वो माँ लक्ष्मी की पूजा होती है, यानी कि संध्या के समय माँ लक्ष्मी की पूजा की जाती है और रात्रि में जो है ये दोस्तों वो माँ काली की पूजन आयोजित की जाती है। तो दोस्तों वो आप लोगों को वो अगर कालीघाट मंदिर के ए, बारे में ए, इस तरह की और भी जानकारी चाहिए तो आप जो है बहुत सारे किताब माँ काली के ए ऊपर है, कालीघाट मंदिर के ऊपर, तो आप लोग उसमें भी पढ़ सकते हैं दोस्तों। मैं एक संक्षिप्त में बस एक विषय पर जो है ये वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों। दोस्तों वो इस दिन जो है माँ को मांस या मछली का कोई भोग नहीं चढ़ाया जाता है। वैसे तो यहाँ पर क्योंकि तंत्र मत में जो है ये पूजा होती है तो शाक्त मत और तंत्र मत में जब पूजा आयोजित होती है तो वहाँ पर माँ को मछली का भोग चढ़ाना होता है दोस्तों। इसलिए प्रतिदिन के नित्य भोग में जो है माँ को मछली चढ़ाया जाता है। और उसके साथ साथ बंगाल की एक जो है लोक परंपरा भी है दोस्तों कि जो सुहागन औरतें होती हैं अगर वो, वो मछली खाती है तो उनकी पति की ये आयु लंबी होती है, यानी कि सुहागन का निशानी वहाँ पर होती है सिंदूर, अलता, शाखा पोला और रोज़ जो है थोड़ा सा मछली खाना। तो इसलिए क्योंकि माँ सुहागन है इस मान्यता के साथ जो है माँ को रोज़ भोग के रूप में ये जो है ये जब भोग अर्पण की जाती है तो उसमें मछली जो है वो होता ही है दोस्तों। पर दोस्तों लक्ष्मी पूजा के दिन इसके विपरीत होता है, यानी कि जब तक माँ लक्ष्मी की पूजा उस दिन नहीं हो जाती है तब तक माँ को मांस या मछली का भोग नहीं चढ़ाया जाता है। मांस या मछली का जो बड़ा भोग होता है वो जो है माँ लक्ष्मी की पूजा आरती और संध्या आरती के बाद ही माँ को चढ़ाया जाता है रात के समय दोस्तों। दोस्तों लक्ष्मी पूजन यहाँ पर किस तरीके से की जाती है मैं आपको बताता हूँ दोस्तों। दोस्तों सबसे पहले तो यहाँ पर जो है एक गोबर के एक प्रतिमा आज जिसे अलक्ष्मी रूप में बनाया जाता है और उस अलक्ष्मी को जो है दूर किया जाता है। माना जाता है कि ये एक नेगेटिविटी है जो कि हर इंसान के मन में होता है, तो अलक्ष्मी के रूप में जो है उस नेगेटिविटी को सबसे पहले विदा किया जाता है। उसे विदाई देने के बाद ही जो है जो आचार्य होते हैं, जो पंडित जी होते हैं, वो हाथ पैर धोकर जो है माँ लक्ष्मी की पूजा की संकल्प लेते हैं और माँ लक्ष्मी की पूजा करते हैं इस दिन। यहाँ पर पूजा की एक विशेषता ये भी है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर कोई घट स्थापना नहीं की जाती है। वैसे तो लक्ष्मी पूजन बिना घट स्थापना बहुत कम ही देखने को मिलता है, पर माँ काली जो है यहाँ पर साक्षात रूप में विराजती है कालीघाट मंदिर में, तो इस वजह से जो है दोस्तों यहाँ पर किसी भी प्रकार की कोई घट स्थापना नहीं की जाती है। यहाँ पर धूप से, दीप से, षोडश उपचार से जो है माँ काली माँ काली की लक्ष्मी रूप में पूजा की जाती है दोस्तों। और दोस्तों यहाँ पर जो प्रसाद के तौर पर, जो नैवेद्य के तौर पर चढ़ाया जाता है, उसमें खासकर होता है फल होता है पांच प्रकार के, और उसके साथ साथ जो है एक कई तरह के ये जो है नाड़ू बनाए जाते हैं इस दिन, जैसे कि तिल के नाड़ू बनाए जाते हैं। उसके साथ साथ जो है एक गुड़ और नारियल मिलाकर जो है नारियल के लड्डू या नारियल के नाड़ू बनाए जाते हैं। और उसके साथ साथ जो है दोस्तों मूंग दाल के भी नाड़ू बनाए जाते हैं, वो भी माँ को चढ़ाए जाते हैं। और आ, आ, गुड़ लगाकर एक खीर खीर चढ़ाया जाता है, जिसे कि बंगाल में मुर्की कहा जाता है। हाँ दोस्तों, उसे मुर्की कहते हैं दोस्तों। और उसके साथ साथ बतासा चढ़ाए जाते हैं, चीनी के भी बतासे यानी कि सफ़ेद वाले बतासा भी चढ़ाते और लाल रंग के गुड़ वाली बतासा भी इस दिन माँ को चढ़ाते। कहते हैं कि ये जो है लक्ष्मी पूजा की विशेष नैवेद्य होता है और ये लक्ष्मी पूजा के दिन चढ़ाना ही होता है दोस्तों। उसके साथ साथ जो अन्य माँ को चढ़ाया जाता है यानी कि पका हुआ जो भोग चढ़ाया जाता है दोस्तों, उसमें क्या होता है दोस्तों, उसमें नारियल डालकर खिचड़ी बनाई जाती है और पांच प्रकार की सब्जियां होती हैं। और जो है ये दोस्तों वो जो वो अच्छे वाले जो बासमती चावल होते हैं उसमें एक गाय की शुद्ध दूध और जो है ये दोस्तों बतासे और मिश्री के साथ खीर बनाए जाते हैं। हाँ दोस्तों, माँ लक्ष्मी की पूजन में या फिर कोई भी पूजा हो कालीघाट मंदिर में, वहाँ पर चीनी के उपयोग करके एक किसी भी प्रकार के भोग नहीं बनाया जाता है, बतासे या फिर मिश्री का उपयोग करके ही मीठा बनाया जाता है दोस्तों। और उसके बाद जो है दोस्तों माँ को मीठा पान भी अर्पण किया जाता है दोस्तों। कहते हैं कि माँ को मीठा बहुत पसंद है माँ लक्ष्मी को, इसलिए थोड़ा बहुत मीठा हर चीज़ में डाला जाता है इस दिन दोस्तों। तो इस तरीके से जो है ये माँ की षोडशोपचार पूजा, उसके बाद जो है नैवेद्य अर्पण, उसके बाद जो है ये भोग अर्पण और उसके बाद जो है ये पुष्पांजलि और आरती संपन्न की जाती है दोस्तों। माँ लक्ष्मी की महाआरती के बाद ही जो है माँ काली की फिर से ये जो है संध्या आरती आयोजित की जाती है और उसके बाद जो है माँ को वो प्रतिदिन के जो मांस मछली का भोग, क्योंकि दोस्तों नियम के अनुसार जो है ये माँ को प्रतिदिन मांस का भोग, मांस मछली का भोग चढ़ाना ही होता है दोस्तों। तो इसलिए जो है इस दिन लक्ष्मी पूजा जब तक ना हो जाए तब तक जो है ये शाकाहारी भोग माँ को चढ़ाया जाता है। पर लक्ष्मी पूजा संपन्न होने के बाद जो है नित्य पूजा के नियम अनुसार जो है दोस्तों रात के समय आमिष यानी कि ये मांस मछली का भोग भी माँ को चढ़ाया जाता है दोस्तों। पर दोस्तों वो जो काली पूजा अलग से ये आपको कालीबारी यहाँ पर दूसरे जगह पर मिलेंगे, यहाँ पर वो नहीं आयोजित होती है। यहाँ पर जो है ये पूरी तरीके से लक्ष्मी पूजा का ही आयोजन इस दिन होता है दोस्तों। और बहुत सारे लोग जो है इस लक्ष्मी पूजा में भाग लेने के लिए ही कालीघाट मंदिर में इस दिन आते हैं दोस्तों। कहते हैं कि इस दिन लक्ष्मी पूजा देखने से कालीघाट मंदिर में या फिर माँ लक्ष्मी के सामने धूप दीप जलाने से जो है सारे के सारे अविद्या और अंधकार जीवन से नाश हो जाता है दोस्तों। दोस्तों ओ इसलिए अगर आप जो है कभी कालीघाट मंदिर में आए तो यहाँ पर धूप दीप ज़रूर जलाए दोस्तों। आप शायद दीपावली के दिन ना भी आ पाए, फिर भी आप कभी भी ये अगर आए कोलकाता के कालीघाट मंदिर में तो वहाँ पर धूप दीप ज़रूर जलाए दोस्तों। और माँ से प्रार्थना करें कि मन में जो भी सारे अंधकार है उसे दूर करके दीपावली की दीप मालाओं की तरह जो है आपके जीवन में हमेशा रोशनी जो है उन्हें बनाए रखें। तो दोस्तों वो इस तरीके से ये जो है ये बंगाल में जो है इस दिन इन काली पूजा और लक्ष्मी पूजा मनाई जाती है दोस्तों। बहुत सारे लोग ये नहीं जानते हैं ये कि ये Kalighat मंदिर में काली माँ की पूजा नहीं इस दिन, बल्कि ये माँ लक्ष्मी की पूजा की जाती है। तो इसीलिए मुझे लगा कि ये वीडियो आप लोगों से एक बार शेयर करूँ दोस्तों, तो मैंने ये वीडियो इसलिए बनाया। तो दोस्तों अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप लोग मुझे कमेंट्स के ज़रिए ज़रूर बताएं दोस्तों। और दोस्तों अगर आप लोग ऐसे विषयों के बारे में और जानना चाहते हैं दोस्तों तो भी आप मुझे कमेंट्स करके बता सकते हैं दोस्तों। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को शेयर भी करें और उसके साथ साथ लाइक भी कर दे दोस्तों। तो दोस्तों मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।